Hello everyone, welcome to Tech Sharmit. आज के सेशन में हम qshell से रिलेटेड एक और टॉपिक कवर करेंगे, जिसमें हम देखेंगे कि कैसे हम find command को यूटिलाइज कर सकते हैं उन फाइल्स को लिस्ट डाउन करने के लिए जिनका जो साइज़ है वो वन बाइट से बड़ा है। ठीक है, तो इस केस में हम क्या करेंगे, find command का यूज़ करेंगे। अगर आपने पहले वाले सेशंस देखे होंगे तो हमने उसमें ऐसा ही टॉपिक एक और कवर किया था जिसमें हमने फाइल्स को एक एक्सटेंशन से फैच करके देखा था कि कौन से कौन से एक्सटेंशन से वो फाइल है, या मॉडिफाइड टाइम के बेसिस पे भी उसमें डेटा पॉपुलेट करवाया था। ये उसी के कंटिन्यूशन में एक और सेशन है जहाँ पे हम साइज़ के बेसिस पे सॉर्ट करने वाले हैं फाइल को। ठीक है, सॉर्ट भी होगा प्लस आपको जो सॉर्टेड डेटा है वो मिलेगा सब। ठीक है, तो इस सेशन को समझने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले मैं आपको जो भी रिक्वायरमेंट है वो क्लियर करूँगा। एक डायरेक्टरी हम डेमो के लिए यूज़ करेंगे और फिर उस डायरेक्टरी के अंदर जो डेटा पड़ा हुआ है उसको समझ के वहाँ से हम रिक्वायरमेंट को समझेंगे। जब हमारी रिक्वायरमेंट क्लियर हो जाएगी तो सेम चीज़ को हम ट्राई करेंगे qshell command prompt से। वहाँ पे हम ये कमांड को रन करके देखेंगे, कुछ ऐसे ऐसे सिनेरियोज बनाएंगे जिससे चीज़ें क्लियर होगी कैसे एक्चुअल में ये कमांड वर्क कर रही है और क्या इसके मैंडेटरी पॉइंट्स है, क्या इसके ऑप्शनल पॉइंट्स है, वो भी हम देखने वाले हैं। और जब वो चीज़ें क्लियर हो जाएगी उसके बाद में लास्ट में हम cl program के थ्रू देखेंगे कि कैसे qshell command को रन कर सकते हैं जो आज हम सीख रहे हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले रिक्वायरमेंट। अब रिक्वायरमेंट समझने के लिए सबसे पहले आपको एक कमांड रन करनी पड़ेगी अपने सिस्टम पे जो है work L N K। Work L N K command क्या करता है, ये वर्क लिंक को ओपन करता है। अगर आप यहाँ पे मैं एंटर हिट करता हूँ तो देखोगे यहाँ पे क्या लिखा रहा है, वर्क विद ऑब्जेक्ट लिंक्स। ठीक है, इसकी बाय डिफॉल्ट डायरेक्टरी क्या है हमारे पास, स्लैश होम स्लैश sharmit। आपके केस में यहाँ पे स्लैश होम स्लैश और आपका यूजर नेम होगा, है ना। अगर आपका यूजर नेम एबीसी है तो यहाँ पे क्या पाथ होगा, स्लैश होम स्लैश एबीसी। ठीक है, अब ये डायरेक्टरी हमने डिक्लेयर कर दी, मतलब ये हमारी बाय डिफॉल्ट डायरेक्टरी सेट है। अब क्या करना है, अब आपको यहाँ से पेज डाउन करना है और एक डेमो के लिए मैंने जो डायरेक्टरी ऑलरेडी क्रिएट की हुई है मैं उसके ऊपर ले जाता हूँ डायरेक्ट। ये है हमारी Tech Sharmit डायरेक्टरी। यहाँ पे हम लेंगे ऑप्शन फाइव। ऑप्शन फाइव लेने के बाद आप देखोगे यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, डायरेक्टरी क्या लिखी है, slash home slash Sharmit slash tech Sharmit. ठीक है, अब इस डायरेक्टरी में क्या आप देखोगे काफ़ी सारे फाइल्स और सब डायरेक्टरीज ऑलरेडी स्टोर्ड है। ठीक है, अभी के लिए आप देख रहे हो यहाँ पे सिर्फ तीन ही फाइल है और बाकी डायरेक्टरीज है। बट ऐसा भी हो सकता है जब आप किसी प्रोजेक्ट में वर्क कर रहे हो, जब आप किसी प्रोजेक्ट में वर्क कर रहे हो तो हो सकता है यहाँ पे हंड्रेड्स ऑफ फाइल्स हो, हंड्रेड ऑफ डायरेक्टरीज हो, है ना। तो ये पॉसिबिलिटी है। तो इसलिए हम क्या करेंगे, इस रिक्वायरमेंट को समझने के लिए हम ये अभी के लिए हमने बस ये तीन फाइल बनाई है। अब सपोज आपकी रिक्वायरमेंट ये है, आपको कोई बोलता है कि आपको वो फाइल्स को लिस्ट डाउन करना है जिनका साइज वन से ग्रेटर हो। ठीक है, तो उस केस में हम क्या यूज़ करेंगे, उस केस में हम यूज़ करेंगे find command को।
ठीक है, ज़रूरी नहीं है साइज़ वन से रिलेटेड ही हो, आप फाइव भी पास कर सकते हो, टेन भी पास कर, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपकी रिक्वायरमेंट क्या है। बट हम एक बार एज ए वन देखेंगे, वन बाइट से ऊपर अगर कोई फाइल का साइज़ है तो वो फाइल्स इसमें आनी चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे हम अभी देख रहे हैं जैसे यहाँ पे क्या क्या है, फाइल्स लिस्ट डाउन है सारी और डायरेक्टरीज है। तो इसी को, इसी पाथ को हम कॉपी कर लेते हैं और फिर इसी को हम यूज़ करेंगे। ठीक है, तो कॉपी मैंने ऑलरेडी किया हुआ है अपने कमांड को, तो अभी हम डायरेक्टली यहाँ से चलते हैं, एफ थ्री लेंगे, यहाँ पे लिखेंगे Q S H. Q S H क्या करता है, Q S H command entry screen को ओपन करता है। अब इस कमांड एंट्री स्क्रीन पे आप कितने भी कमांड को रन कर सकते हो। अभी मैं आपको जैसे यहाँ पे अगर लिख के दिखाता हूँ, find space slash home slash sharmit slash tech sharmit slash home slash sharmit slash tech sharmit slash, और यहाँ पे आप चाहो तो फाइल का नेम, यहाँ पे हम फाइल का नेम नहीं देंगे, पाथ हमने दे दिया। आप क्या करेंगे, स्पेस देंगे। स्पेस देने के बाद में अगर यहाँ पे लिखता हूँ हाइफन टाइप स्पेस एफ, अगर यहाँ तक मैं इस कमांड को एंटर हिट करूँगा तो ये क्या करेगा, उन फाइल्स को लिस्ट डाउन करेगा, मतलब हर फाइल को लिस्ट डाउन कर देगा। ठीक है, ये हम पहले भी देख चुके हैं, राइट। इससे क्या हुआ, इससे जितने भी फाइल्स थे आपके इस लोकेशन पे वो सारी लिस्ट डाउन हो गई। बट ये हमारी रिक्वायरमेंट नहीं थी अभी के लिए, आज के लिए। क्यों? क्योंकि आज हमारा टारगेट है कि उसको ही कलेक्ट करना है जो ग्रेटर देन वन हो या ऐसा साइज हो जिसका वही वन बाइट का है ना। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे एफ नाइन करेंगे और इस कमांड को मैं फिर से रिट्रीव करता हूँ। तो अब देखो हमने क्या है, इस तरह से आपको कुछ लिखना पड़ेगा। ठीक है, तो यहाँ पे जैसे अगर हम क्या करेंगे, पाथ की जगह चेंज करके लिखेंगे स्लैश होम, टू में आ जाएगा शर्मित और यहाँ पे डायरेक्टरी का नेम में आ जाएगा Tech Sharmit. ठीक है, Tech Sharmit. अब यहाँ पे हाइफन टाइप हम ऑलरेडी दे चुके हैं एफ तक, साइज लिखना है हाइफन साइज है ना, और फिर प्लस वन। अब ये प्लस वन वाला कमांड जो है वो हमारा परफेक्ट है, ये हमारे कमांड रेडी हो गई। तो अब अगर हम एंटर हिट करेंगे तो सिर्फ आपको ये एक ही फाइल लिस्ट डाउन करके दिखा रहा है जो है टेस्ट डॉट एक्सएमएल। तो इसका जो साइज है वो प्लस वन कंडीशन को फुलफिल कर रहा है, इसीलिए ये वाली फाइल लिस्ट डाउन हो गई। ठीक है, तो सारी चीज़ें किस पे डिपेंड करती है, सारी चीज़ें डिपेंड करती है साइज पे फाइल के, कि अगर फाइल का साइज वन से ग्रेटर देन नहीं हुआ तो वो फाइल्स इसमें पॉपुलेट नहीं होगी, बट अगर ग्रेटर देन वन है तो उस केस में ये फाइल पॉपुलेट हो जाएगी। ठीक है, तो अभी जैसे हमने देखा हमारे सिस्टम में क्या तीन ही फाइल थी, तो ये इतना आपको यूज़फुल नहीं लग रहा हो क्योंकि आप डायरेक्टली भी फाइल सेलेक्ट कर सकते हो। बट ये सिनेरियो तब यूज़फुल है जब आप किसी प्रोजेक्ट में वर्क कर रहे हो और वहाँ पे आपके पास ऐसे मल्टीपल बहुत सारे फाइल्स हैं, तो उस केस में हमारे को ये फाइंड कमांड की हेल्प से बहुत ही कम टाइम में डेटा मिल जाता है। ठीक है, तो तभी हम मेनली ये चीज़ें यूज़ करते हैं।
अच्छा, ये तो हो गया क्वेरी समझ, कमांड हमारे को समझ में आ गई, बट अब इसमें कुछ मॉडिफिकेशन करके भी दिखा देता हूँ। जैसे अगर यहाँ पे हम वन की जगह टेन रखते हैं और एंटर करते हैं तो इस केस में देखो कुछ भी डेटा नहीं आ रहा, मतलब ग्रेटर देन टेन बाइट्स की कोई फाइल यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। ठीक है, तो ऐसे हम चीज़ों को आइडेंटिफाई करते हैं। अब नेक्स्ट हमारे को क्या देखना है कि जैसे हमने लास्ट सेशन में देखा था कि टाइप को अगर हम कैपिटल में लिख रहे थे तो वो एरर जनरेट करा था, क्या ये चीज़ सेम यहाँ पे साइज़ के साथ में भी है? देखते हैं। तो साइज़ में अगर मैं यहाँ पे कैपिटल साइज़ लिख के एंटर हिट करता हूँ तो आपको यहाँ पे एक एरर मैसेज मिलेगा, the option size is not valid. तो अब तक हमने जितने भी कमांड्स वॉक थ्रू करे, जो भी कमांड समझे, उससे आपको ये चीज़ क्लियर हो गई होगी कि कमांड जब भी हम पुटअप करते हैं तो उस केस में हमारे को एग्जैक्ट केस यहाँ पे मैच कराना होता है ऑप्शंस का, अदरवाइज वो वर्क नहीं करता। जैसे यहाँ पे भी आप देख रहे हो, तो ये चीज़ आपको अब आई थिंक हैबिट हो गई होगी इस चीज़ की कि हम यहाँ पे जब भी कमांड का ऑप्शन पुट करेंगे वो स्मॉल लेटर्स में ही होना चाहिए, अदरवाइज वो वर्क नहीं करेगा। ठीक है, जैसे अब मैंने वापस से इसको ये करा और ज़ीरो हटा दिया तो अब देखोगे आप आउटपुट लेके आ रहा है। ठीक है, तो ये आई थिंक ये चीज़ें अब हमें क्लियर हो गई। अब जब क्वेरी हमारे को क्लियर है, कमांड हमारे को क्लियर है, तो अब हमें पता होना चाहिए कि कैसे इस कमांड को हम एग्जीक्यूट करवा सकते हैं cl प्रोग्राम के थ्रू। तो उसके लिए आपको यहाँ से F3 करना है पहले, और यहाँ मैंने एक ऑलरेडी प्रोग्राम क्रिएट किया हुआ है, इसको हम ओपन कर लेते हैं। ये प्रोग्राम किस लिए, program to find all files larger than one byte. ठीक है, तो इसके लिए हमें सबसे पहले तो एक वेरिएबल डिक्लेयर करना है। वेरिएबल डिक्लेयर करने के लिए आपको DCL लिख के F4 करना है। यहाँ पे वेरिएबल का नेम आ जाएगा, टाइप, स्टोरेज और लेंथ। ये इन्फॉर्मेशन पुट करने के बाद में आपको सिंपली एंटर हिट करना है और आपका वेरिएबल रेडी है। फिर हम लिखेंगे C H G var. C H G var में क्या आएगा, कमांड वेरिएबल का name, find slash home slash sharmit slash tech sharmit hyphen type F, यहाँ तक तो क्या करेगा वो फाइल लेके आएगा। फिर उसके बाद में आपने लगा दिया हाइफन साइज प्लस वन, यहाँ पे ये क्या करेगा, ये लेके आएगा अपने डेटा को जिसका साइज वन से ग्रेटर है। तो कमांड रेडी है। अब आप कमांड में देख रहे होंगे यहाँ पे प्लस यूज़ हुआ हुआ है, तो वो प्लस ऑटोमेटिकली लाइन चेंज की वजह से आया है, तो वो आपको अलग से ऐड करने की नीड नहीं है। आपको बस F4 करके यहाँ पे अपनी ओरिजिनल कमांड लिखनी है, वो अपने आप फिर चेंज करके उसको प्लस में कन्वर्ट कर देगा, क्योंकि यहाँ लाइन चेंज हो रही है। वेरिएबल सेट होने के बाद में आपको S T R Q S H लिख कर कमांड का नेम पास करना है, तो ये क्या करेगा, कमांड को एग्जीक्यूट कर देगा। ठीक है, तो ये एक सिंपल सा प्रोग्राम था जिसके थ्रू हम कमांड को रन कर रहे हैं। ठीक है, तो अभी इसको कंपाइल कर लेते हैं और कॉल करते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे कॉल किया तो इसने उस पाथ को प्रिंट कर दिया जहाँ पे वो कंडीशन फुलफिल हो रही है। तो लास्ट वाला प्रेस एंटर टू टर्मिनल, ये वाला ये वाला डेटा हमारा आया जो वन से ग्रेटर देन था।
ठीक है। तो ये पूरा प्रोसेस रहता है जिसके थ्रू आप अपने फाइल्स को लिस्ट डाउन कर सकते हो साइज़ के बेसिस पे, है ना। और एक चीज़ हमेशा मैं ये आपको पॉइंट बताता रहता हूँ कि आप हमेशा ध्यान रखना कि फाइंड और ग्रेप कमांड है वो दोनों डिफरेंट वर्क करती है। ऑलमोस्ट इंटरव्यू क्वेश्चंस में ये दोनों के ऊपर क्वेश्चन आता है और uh, अक्सर लोग कंफ्यूज हो जाते हैं इसमें कि फाइंड और ग्रेप ग्रेप कमांड क्या होती है, पैटर्न सर्च करती है, बट फाइंड कमांड क्या है, एक list of set of files को ला के देती है, फाइल्स और डायरेक्टरीज को एक कंडीशन के बेसिस पे, ठीक है। तो या आई थिंक आज के लिए इतना है, काफ़ी है, और नेक्स्ट सेशन में हम बाकी टॉपिक डिस्कस करेंगे। So thank you for watching Tech Sharmit.